वैक्सीनेशन ड्राइव को वाकई हर हर किसी को इसको इवेंट के रूप में ही लेना चाहिए और इसे मैनेज भी करना चाहिए कि कैसे ज्यादा से ज्यादा लोग अपने घर से निकलें और सेलिब्रिटीज डिमांड करें कि हम सब वैक्सीनेशन हो, वो एडवर्टाइज करें और ज्यादा से ज्यादा लोग जो लोग वैक्सीन हेजिटेंसी में भी फंसे हुए हैं उससे बाहर आके वैक्सीन ले। मगर दुख तब होता है जब बहुत पढ़े लिखे लोग, सलमान जी ठीक कह रहे हैं कि मैं तो डॉक्टर हूं, सलमान जी भी बहुत बड़े देश के वकील हैं, मगर जब बड़े बड़े नेता, राजनेता, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स कहीं ना कहीं भ्रम फैलाने की कोशिश करते हैं। मनीष तिवारी जी, देखिए मनीष तिवारी जी मेरे भी अच्छे मित्र हैं, सलमान जी के अच्छे मित्र हैं, पढ़े लिखे और अच्छे व्यक्ति हैं। उन्होंने जब कहा कि Indians are being treated as guinea pig, मुझे लगता है ऐसे शब्दों का चयन करना ये उचित नहीं है। और जब एक मुख्यमंत्री किसी राज्य के कहते हैं कि हमें कोवैक्सीन नहीं चाहिए, हम कोवैक्सीन नहीं लेंगे, आपको पता है छत्तीसगढ़ में ये हुआ था, तो मुझे लगता है इस प्रकार एक राज्य जब मना कर देता है कि मैं कोवैक्सीन नहीं लूंगा, तो कहीं ना कहीं इससे वैक्सीन हेजिटेंसी भी फैलती है और इससे एक अच्छा संदेश जनता के मध्य में नहीं जाता है।
जी। जी। जी SalmanKhurshid, इस पर आपका जवाब, उस पर मेरा एक सवाल है। भावुक हम सब हो जाते हैं, आपको भी कई बार आप किसी से मिलने जाते होंगे तो भावुक हो सकते हैं, लेकिन इमोशनल पल सबके लिए होता है। प्रधानमंत्री भी जब वो कोविड की सेकेंड वेव की बात कर रहे थे तो वो इमोशनल हो गए। Rahul Gandhi ने उस पर तंज कसा और Rahul Gandhi ने बोला कि रोने से कुछ नहीं होता, आँसू आने से कुछ नहीं होता, ऑक्सीजन देनी चाहिए थी। क्या आपको लगता नहीं है कि पॉलिटिक्स के अंदर हम इमोशंस को भूल गए हैं, और क्या आपको लगता है ये जायज है?
नहीं, देखिए, इमोशन कोई एक ख़ास किस्म का नहीं होता है, इमोशंस अलग अलग किस्म के होते हैं। अगर किसी को कुंठा है, इमोशनल कुंठा है कि उसके सामने कुछ हो रहा है वो गलत है, तो वो उसको अपने शब्दों में व्यक्त करेगा। ये जो हम पर अंकुश है, हमारे हमारे कॉन्डक्ट पे जो अंकुश है हमारे संविधान में, हमारे कानून में, वो हमारे इमोशंस पर कोई अंकुश नहीं लगाता है, नहीं लगाता है हमारा संविधान। तो अगर हमारे इमोशंस को हम कंट्रोल कर सकते हैं और कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं, इस पर यकीनन चर्चा हो सकती है, कौन मना करता है।
जी।
लेकिन इसको ये नहीं कहा जा सकता कि ये अवैध है, क्योंकि इमोशंस एक चीज़ ऐसी है जिस पर वैध और अवैध कहना बड़ा संभव नहीं है।
बिल्कुल जायज बात आपकी, लेकिन राहुल, लेकिन बिल्कुल जायज बात आपकी सलमान जी, लेकिन बिल्कुल जायज बात है कि Rahul Gandhi ने तो तंज कसा प्रधानमंत्री को लेकर जब वो इमोशनल हुए।
सब्जेक्टिव चीज, सब्जेक्टिव चीज़ है।
पॉइंट ये है।
देखिए, माफ माफ करें, ये संजीदा, ये गंभीर, एक गंभीर विषय है, तो मैं इसमें मैं इसमें ऐसे विवाद में नहीं जाना चाहता हूं जिससे कि इसकी जो इसकी जो संवेदनशीलता है वो धूमिल हो।
जी।
तंज अगर कसा तो हम ये ना भूलें कि एक तंज के पचासियों तंज प्रधानमंत्री भी कसते हैं, लेकिन अब ये सियासत है, राजनीति में जो लोग हैं वो अपनी सोच समझ से कब क्या कहना चाहिए वो कहते हैं, करते हैं। कभी हम उसको स्वीकार करते हैं, कभी उसको हम नकार देते हैं, लेकिन इस पर चर्चा करके उसको और उसको और उलझा देना, मैं नहीं समझता हूँ कि उसमें कोई आ, कोई बहुत उचित बात होगी।
ठीक है।
हमको इमोशन को इमोशन को और साइंटिफिक बिहेवियर को अलग रखना चाहिए। हिंदुस्तान में या विश्व में कहीं भी हर व्यक्ति के दो पहलू होते हैं, एक साइंटिफिक होता है, एक इमोशनल होता है। अब इमोशनल क्वेश्चन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, कहाँ उस पर अंकुश कौन लगाता है, कितना लगाता है, ये समय समय की बात है।
जी, मैं रुख करता हूं डॉक्टर पात्रा का। डॉक्टर पात्रा, इसको उलझाना नहीं चाहिए, इसको सुलझाना चाहिए। आपने भी तंज कसा था, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी राहुल गांधी के बाद, उसमें आपने भी तंज कसा था फिर राहुल गांधी पर, आप उलझा रहे थे।
देखिए, मैं तो आज तारीफ करूँगा। देखिए, मैं तो मैं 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 तो तारीफ करूँगा SalmanKhurshid जी की। सलमान जी, मैं एक बात आपको यहाँ ऑनसेट में बता दूँ, आप मेरे से अनुभव में बड़े हैं, उम्र में बड़े हैं, मैं सम्मान करता हूँ, मगर एक डिबेटर होने के नाते मैं सख्त सवाल जरूर पूछूँगा और, और मर्यादा और मर्यादा के रेखा में रहकर ही सख्त सवाल पूछूँगा, इसलिए आप कभी बुरा मत मानिएगा, आप मेरे पिता तुल्य हैं, उम्र में बहुत बड़े हैं।
पूछिए पूछिए।
मैं दो तीन बातें कहूँगा। देखिए, आपने बहुत चतुराई के साथ और बहुत परिपक्वता के साथ जब ये सवाल इमोशन का लेकर पूछा गया तो आपने राहुल गांधी के प्रश्न पे कहा कि नहीं, इसको उलझाना नहीं चाहिए, इस विषय पे डिबेट करके कोई लाभ नहीं है, इमोशनल तो आदमी होता ही है। तो कहीं ना कहीं आपने बहुत परिपक्वता से, मगर फिर भी डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली ये कह दिया कि राहुल गांधी का ये प्रश्न उचित नहीं था। किसी के आंसुओं के साथ मजाक करना, किसी के इमोशंस के साथ मजाक करना, ये ये शोभा नहीं देता पॉलिटिशियन को। मैं उसके लिए आपको धन्यवाद भी देता हूँ। और मैं राहुल गांधी जी को भी याद दिलाना चाहता हूँ, राहुल जी आप वही नेता हैं जिन्होंने सदन के पटल पे पार्लियामेंट में आपने प्यार की राजनीति का सीख दिया था और किस तरह आपने अपनी सीट छोड़ के जाकर नरेंद्र मोदी जी को जबरन गले से लगाने की कोशिश भी की थी। क्या वो सच था या ये सच है? इसका जवाब कौन देगा? इसका जवाब शायद राहुल गांधी ही देंगे, क्योंकि सलमान जी इस पे शायद ज्यादा चर्चा नहीं करना चाहते हैं। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, इमोशन को अपनी जगह अलग छोड़ना चाहिए। जब इतनी लोगों की मृत्यु होती है, स्वाभाविक है अभिभावक के नाते प्रधानमंत्री भी इमोशनल हो जाते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं।
SalmanKhurshid, जवाब।
तो ये आपने सवाल नहीं पूछे, ये आपने, ये तो आपने मुझे आपने मुझे एक सबक सिखा दिया, आपने सवाल नहीं पूछे। और रही बात, ये ये एक डिबेटर डिबेटर का ये हक तो होता है कि आप किसी की बात की काट करें, लेकिन डिबेटर का ये हक नहीं होता है कि आपसे अलग कोई बात कह रहा है और उससे कहें कि देखिए मेरी बात से ये मान रहे हैं, ये मेरी बात को मान रहे हैं। जो भी है वो जनता जज कर लेगी। मेरा सिर्फ इतना कहना है, इतना कहना है कि इमोशन हर किस्म का होता है और इमोशन की काट इमोशन से भी होती है, इमोशन का जवाब इमोशन से भी होता है और इमोशन की पर प्रतिक्रिया इमोशन से भी होती है। अब कौन सी क्या है, कौन सी सही है, आपको एक इमोशन अच्छा लगता है, मुझे एक और इमोशन अच्छा लगता है, लेकिन बात इमोशन की है तो इमोशन पे छोड़ दीजिए। कोई ना कोई तो जज करेगा, कोई ना कोई उसकी उसकी मापदंड करेगा, उसको सोचेगा, उस, उसकी पैमाइश करेगा, तो उसको इमोशन को इमोशन पर ही छोड़ दीजिए। और रही बात आपकी आपकी और हमारी, अरे भाई हम तो आप पर इतना विश्वास करते हैं कि कल कल अगर पेट काटना पड़े, हाथ काटना पड़े तो हम किसके पास जाएंगे? आप तो सर्जन हो, आपके पास जाएंगे। उसमें हम इमोशन नहीं रखेंगे, उसमें हम सिर्फ सूझबूझ और साइंटिफिक सोच रखेंगे।
ठीक है, संबित जवाब देना चाहते हैं।
आ,
संबित।
नहीं, ईश्वर करे कभी भी पेट और हाथ या किसी चीज़ की सर्जरी की आपको या आपके दुश्मनों को भी सर्जरी की आवश्यकता ना पड़े, आप हमेशा स्वस्थ रहे। मगर मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, आपको लगा कि पिछले वाला सवाल नहीं था, सबक था, मगर believe me this is going to be a question. क्योंकि आपने इमोशन वाला कॉर्ड छेड़ दिया है और चूंकि आज बैठे हैं आप हमारे आप हमारे सामने बैठे हैं तो मुझसे भी रुका नहीं जा रहा है।
हाँ हाँ पूछिए पूछिए।
मैं भी एक सवाल पूछना चाहता हूं, आज कांग्रेस की जो स्थिति है, क्या कभी-कभी आप लोगों को इमोशनल लगता है? क्योंकि एक समय था जो कांग्रेस पूरे हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पार्टी होती थी, पूरे हर राज्य में कांग्रेस का शासन होता था, हर जगह सरकार होया करती थी, आप जैसे वरिष्ठ लोग मंत्री होते थे। आज आज कांग्रेस की आप स्थिति देखिए, क्या आप लोग जो इतने वरिष्ठ हैं, आप लोग कभी इमोशनल हो जाते हैं ये सोच करके? आपको लगता है कि हाय हमें अपनी जिंदगी के अंदर ये सब क्या देखना पड़ रहा है कांग्रेस पार्टी में, ऐसा लगता है क्या कभी आपको?
नहीं नहीं, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है और ये तो मेरी अपनी पार्टी के लोग अगर ऐसा सवाल मुझसे पूछ लेते तो मैं और उसको बहुत बहुत खुशी से उनको जवाब देता और आपको भी जवाब दे रहा हूँ। मेरा इमोशन ये है, मेरा इमोशन ये है कि अकेला ही चला चलूँगा जाने में मंजिल बगैर, लोग जाते रहें आते रहें, मैं जाने में मंजिल ही चलूँगा। मुझे।